Yes class 11th, welcome to Simply Commerce once again. हम लोग पढ़ रहे थे internal trade, chapter start कर दिया था और आज का टॉपिक हमारा रहेगा services of retailer towards wholesaler and towards consumer. तो एक रिटेलर सर्विसेज देता है अपनी होलसेलर को भी सर्विसेज देता है और एक और साथ में कंज्यूमर को भी सर्विसेज देता है, राइट। ये हमने डिस्ट्रीब्यूशन चेन में पढ़ा था, ठीक है। तो आज हम क्या करेंगे कि एक रिटेलर होलसेलर को क्या-क्या सर्विसेज देता है, या फिर अगर हम ये कहें कि अगर रिटेलर ना हो तो होलसेलर को क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकती हैं। मतलब एक डिस्ट्रीब्यूशन चेन में एक रिटेलर का होना भी बहुत ज़रूरी है, अगर नहीं होगा तो वो भी प्रॉब्लम की बात हो सकती है। तो चलिए आज हम पढ़ते हैं एक रिटेलर की इम्पोर्टेंस क्या है, या फिर वो अपनी सर्विसेज जो होलसेलर को देता है वो क्या-क्या है। चलिए स्टार्ट क्लास, चलिए स्टार्ट करते हैं कि एक रिटेलर होलसेलर को क्या-क्या सर्विसेज देता है। तो हम लोगों ने डिस्ट्रीब्यूशन चेन पढ़ी थी, अब तक तो आपको याद हो गई होगी कि एक प्रोड्यूसर कंज्यूमर को क्या-क्या प्रोड्यूसर से कंज्यूमर तक प्रोडक्ट्स पहुँचने में, प्रोडक्ट, प्रोड्यूसर से कंज्यूमर तक प्रोडक्ट्स पहुँचने में कौन-कौन लोग अपना क्या कर रहे हैं, हेल्प कर रहे हैं, या फिर कौन-कौन लोग अपना कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। तो उनमें से होलसेलर और रिटेलर ही थे, producer, wholesaler, retailer and then goods कहाँ पर पहुँचाते हैं, कंज्यूमर के पास। तो होलसेलर और रिटेलर। तो आज हम रिटेलर के बारे में पढ़ रहे हैं। तो रिटेलर होलसेलर को क्या-क्या सर्विसेज दे रहा है, या फिर होलसेलर के लिए क्यों फ़ायदा है कि रिटेलर भी है, अगर रिटेलर ना हो, नहीं होता तो फिर होलसेलर को क्या प्रॉब्लम हो सकती है। Let me first helps in distribution of goods. We all know that कि रिटेलर ही होता है जो कि गुड्स को अल्टीमेटली सेल करता है टू द कंज्यूमर। तो अगर सपोज um, जो होल, एक सिंपल सी बात ऑब्जर्व करो, प्रोड्यूसर क्या कर रहा है, बल्क में प्रोड्यूस कर रहा है, होलसेलर क्या कर रहा है, बल्क में खरीद रहा है। तो यहाँ पर वो चाहते हैं कि मेरा सामान बल्क में बिके, तो बल्क में बेचना मतलब एक एक कंज्यूमर को पकड़ना, ये देखना कि कंज्यूमर को कितनी क्वांटिटीज़ चाहिए और कम कम क्वांटिटी में कंज्यूमर को बेचना, तो होलसेलर के लिए कितना मुश्किल हो जाएगा। लाइक कोई दो पेन लेने आ रहा है होलसेलर से, तो कितना मुश्किल है उसको दो दो पेन बेचना। तो ये काम कौन कर रहा है, ये काम रिटेलर कर रहा है। वो थोड़ी थोड़ी क्वांटिटीज़ में कंज्यूमर को गुड्स बेचता है। और अगर रिटेलर नहीं होता बीच में तो होलसेलर को इतना बड़ा काम करना पड़ता, मतलब छोटी छोटी चीज़ों में डील करना पड़ता, राइट। तो यहाँ पर रिटेलर क्या कह रहा है, रिटेलर क्या हेल्प करता है, help in distribution of goods, क्योंकि लास्ट में जो गुड्स पहुँचती है रिटेलर के पास पहुँचती हैं और रिटेलर से फिर वो कंज्यूमर के पास पहुँच जाते हैं।
Then personal selling. Personal selling का क्या मतलब हुआ? यहाँ पर सिर्फ हम कहते हैं ना रिटेलर कस्टमर को बेच रहा है, तो पर्सनल सेलिंग का मतलब ये होता है जहाँ पर बेचने वाला और ख़रीदने वाला, परचेजर एंड सेलर, दोनों फेस टू फेस कांटेक्ट पे होते हैं, मतलब दोनों एक दूसरे के कांटेक्ट में होते हैं। तो हम सबको पता है प्रोड्यूसर तो कंज्यूमर के कांटेक्ट में नहीं है, ऐसे ही होलसेलर भी कंज्यूमर के कांटेक्ट में नहीं आता। तो यहाँ पर रिटेलर है जो कि कंज्यूमर के डायरेक्ट कांटेक्ट में है और वो क्या कर रहा है, गुड्स को एक्सप्लेन कर रहा है, गुड्स क्या गुड्स हैं, उसकी क्वालिटी क्या है, और कहीं ना कहीं वो इन्फ्लुएंस कर रहा है। पर्सनल सेलिंग में ऐसा ही होता है जहाँ पर आपको एक सेल्समैन या एक पर्सन जो सेल कर रहा है वो आपको इन्फ्लुएंस करता है ताकि आप गुड्स को ख़रीद लें। तो ये कौन कर रहा है? ये तो कौन करता है? रिटेलर ही ये काम करता है। वो इस तरह से उसकी सेलिंग टेक्निक्स होती हैं, टेक्टिक्स होती हैं, जिसके थ्रू वो क्या करता है, कंज्यूमर को इन्फ्लुएंस करता है और वो गुड को बेच देता है। तो पर्सनल सेलिंग करके वो गुड्स को क्या कर रहा है, गुड्स की डिमांड बढ़ा रहा है या गुड्स की सेल बढ़ा रहा है, राइट। तो ये हेल्प भी, ये काम भी कौन कर रहा है, रिटेलर ही कर रहा है। Come to third, collecting marketing information. हम लोगों ने डिस्ट्रीब्यूशन चेन में पढ़ा, प्रोड्यूसर से चीज़ें होलसेलर, होलसेलर से रिटेलर, रिटेलर से कंज्यूमर। तो क्योंकि रिटेलर कंज्यूमर से डायरेक्टली जुड़ा है तो उसको पता है कि कंज्यूमर को क्या चीज़ें इस टाइम चाहिए, कंज्यूमर क्या चीज़ पसंद कर रहा है, उसको कौन सी क्वालिटी अच्छी लगती है, कौन सी चीज़ें अब ट्रेंड में हैं, अब कस्टमर की नेक्स्ट डिमांड क्या है, या फिर जो गुड्स हैं उसकी क्या-क्या बुराइयां हैं, उसमें क्या चीज़ की कमी है। तो ये सब चीज़ें कस्टमर के थ्रू कहाँ पहुँचती है इन्फॉर्मेशन रिटेलर को, क्योंकि रिटेलर ही क्या है, उसके बिल्कुल कांटेक्ट में है। तो यहाँ पर कंज्यूमर क्या कर रहा है, डिफरेंट उसको इन्फॉर्मेशन दे रहा है और यही इन्फॉर्मेशन रिटेलर किसको देता है, होलसेलर को देता है। तो जो क्यों इम्पोर्टेंट है होलसेलर के लिए इन्फॉर्मेशन, क्यों? क्योंकि वो आगे प्रोड्यूसर को ये इन्फॉर्मेशन देगा और प्रोड्यूसर भी उसी तरह से प्रोड्यूस करेगा, या फिर होलसेलर भी वही गुड्स रखेगा जो कि इस टाइम डिमांड में हैं या फिर जो भी ट्रेंड में चल रहे हैं, राइट। चलिए next, helps in sale promotion. अभी हमने लास्ट वीडियो में किया कि होलसेलर सेल्स प्रमोशन करता है, वो डिफरेंट टाइप ऑफ एडवर्टीजमेंट करता है ताकि गुड्स की सेल बचे, आ, सेल बढ़े, तो गुड्स की सेल बढ़े। तो यहाँ पर रिटेलर भी डिफरेंट टाइप ऑफ एडवर्टीजमेंट करता है, लाइक um, जैसे एडवर्टीजमेंट पर्सनल सेलिंग के थ्रू भी हम इसको कह सकते हैं। नॉट ओनली दैट, हम ये भी कह सकते हैं कि जो प्रोड्यूसर या होलसेलर सेल प्रमोशन की टेक्निक्स को अडॉप्ट करते हैं, लाइक जैसे डिस्काउंट मिलेगा आपको, इसके साथ एक के साथ एक फ्री मिलेगी चीज़, तो ये सारी चीज़ें जो टेक्निक्स अडॉप्ट करते हैं प्रोड्यूसर और होलसेलर, अल्टीमेटली रिटेलर ही उसको प्रैक्टिकली ग्राउंड पे लाता है। मतलब रिटेलर ही यही काम करता है, ये लोग तो सिर्फ अनाउंस कर देते हैं, बाकी चीज़ें कौन करेगा, रिटेलर ही करता है। क्यों? रिटेलर ही कंज्यूमर के बिल्कुल डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में होता है।
तो यहाँ पर रिटेलर क्या कर रहा है, डिफरेंट टाइप ऑफ प्रमोशन कर रहा है, सेल प्रमोशन कर रहा है, कस्टमर को डिफरेंट टाइप ऑफ, um, जो चल रही हैं एडवर्टीजमेंट चल रही है, डिफरेंट टाइप ऑफ फ़ायदा जो उनको मिलने वाला है, बेनिफिट्स मिलने वाला है, जैसे एक के साथ एक चीज़ आपको फ्री मिलेगी या इसके साथ 50% डिस्काउंट मिलेगा, तो ये सारा कौन, अ, प्रोवाइड कराता है, रिटेलर ही करा रहा है। हालांकि ये चीज़ें जो बनाई गई हैं प्रोड्यूसर और होलसेलर ने ये चीज़ें बनाई हैं कि यस आप डिस्काउंट दे सकते हैं, हम आपको डिस्काउंट पे देंगे या फिर हम आपको एक के साथ एक गुड फ्री देंगे, आप कस्टमर को दे देना, बट लेकिन ये कर कौन रहा है, लास्ट में करता कौन है, ये रिटेलर ही करता है, जिससे क्या होता है गुड्स की और भी ज़्यादा डिमांड बढ़ जाती है। जैसे आप कहीं बार जाते हैं तो रिटेलर क्या बोलते हैं, आप ये वाला सामान ले लीजिए, इसमें एक के साथ एक फ्री मिलेगा, या फिर आप ये सामान ले लीजिए जिसमें 50% आपको फ्री मिलेगा या 50% चार्जेस नहीं देने पड़ेंगे। क्योंकि रिटेलर बताता है आपको ये चीज़ें, तभी तो आप वो गुड्स खरीदते हैं। अगर रिटेलर नहीं बताएगा तो चाहे प्रोड्यूसर या होलसेलर कितनी ही ये स्कीम्स लॉन्च कर लें, लेकिन इसका कोई भी फ़ायदा नहीं है। अल्टीमेटली रिटेलर ही इन स्कीम्स को कहाँ पहुँचा रहा है, कंज्यूमर तक पहुँचाता है। Next, large scale production. Large scale, क्योंकि यहाँ पर सब लार्ज स्केल पे चल रहे हैं, प्रोड्यूसर लार्ज स्केल प्रोडक्शन कर रहा है, होलसेलर लार्ज स्केल पे स्टोरेज कर रहा है। तो यहाँ पर हम लार्ज स्केल प्रोडक्शन क्यों कह रहे हैं, क्योंकि रिटेलर छोटी-छोटी क्वांटिटी में गुड्स को क्या कर रहा है, बेच रहा है। अगर सपोज यहाँ रिटेलर नहीं होता तो प्रोड्यूसर और होलसेलर को क्या करना पड़ता, बड़ी ब-, छोटी छोटी क्वांट-, होलसेलर को छोटी छोटी क्वांटिटी में बेचना पड़ता, जो कि होलसेलर कर नहीं रहा है। होलसेलर तो एक लार्ज क्वांटिटी में गुड्स को बेचता है। तो जब ऐसा होने लग जाएगा, रिटेलर तो है ही नहीं, तो ऐसे में प्रोड्यूसर को भी क्या करना पड़ेगा, थोड़ी क्वांटिटी में प्रोड्यूस करना पड़ेगा। तो यहाँ पर रिटेलर क्या कर रहा है, एक तरह से प्रोड्यूसर को ये फैसिलिटी दे रहा है, क्योंकि हम छोटी-छोटी क्वांटिटी में रिटे-, अ, कंज्यूमर को बेच रहे हैं, तो आप एक लार्ज स्केल पे प्रोडक्शन कीजिए। येस, डिफरेंट वैरायटीज़ की गुड्स होती हैं एक रिटेलर के पास, तो डिफरेंट हम एक और भी इसका मेरिट लिख सकते हैं, that different variety of goods. But ये तो कंज्यूमर में लिखेंगे, अभी यहाँ पर नहीं लिखते हैं, क्योंकि वो कंज्यूमर को different variety of goods produce कर, प्रोवाइड करवाता है। तो लास्ट में कि वो प्रोड्यूसर को इस लायक बना रहा है कि वो लार्ज स्केल पे प्रोडक्शन करे, जिससे कि होलसेलर एक बल्क में ख़रीदेगा ज़रूर, लेकिन लास्ट में रि-, उसको ये ज़रूरत नहीं है प्रोड्यूसर को छोटे छो-, थोड़े थोड़े कस्टमर को ढूंढने की कि मैं इस कस्टमर को बेचूं, मैं उस कस्टमर को बेचूं। ये सारा काम कौन कर रहा है, ये सारा काम रिटेलर खुद ही कर देगा। तो इससे प्रोड्यूसर अपना प्रोडक्शन पे ध्यान दे सकता है। चलिए, एक सिंपल सा टॉपिक, इजी सा टॉपिक, तो ये भी कंप्लीट। नेक्स्ट वीडियो में हम करने वाले हैं कि एक जो रिटेलर है वो किसको, सॉरी कंज्यूमर को, एक रिटेलर कंज्यूमर को क्या-क्या सर्विसेज प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो ये रहेगी और उसके बाद ये पूरा टॉपिक क्या हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। चलिए यहाँ तक रहेगा ये वीडियो। अगर आपको चीज़ें समझ में कुछ नहीं आई या कुछ कंसेप्ट क्लिक नहीं हुआ तो आप कमेंट बॉक्स में आ जाकर मुझसे क्वेश्चन पुट कर सकते हैं, या फिर कोई ऐसा टॉपिक जो आपको लगता है कि ये पॉइंट यहाँ पर नहीं आया, क्योंकि different books different topics different, uh, uh, points को लिखते हैं, तो कोई भी पॉइंट आपको लगता है कि यहाँ पर नहीं आया और ये आपको समझ नहीं आ रहा, तो आप वो चीज़ भी कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। पसंद आया तो लाइक तो करना ही है, लाइक का बटन तो प्रेस करना ही है, चाहे कुछ भी हो। उसके बाद आपको लगता है कि शेयर करने की ज़रूरत है अपने फ्रेंड को, तो आप शेयर भी करिए। कोई न्यू है तो सब्सक्राइब भी कर सकता है, ताकि आगे जो हम अब जैसे ये वीडियोस ख़त्म होंगी, जैसे आपके चैप्टर्स ख़त्म होने पे हैं, उसके बाद सीधा एमसीक्यूज़ और केस स्टडीज़ भी आ जाएंगे, ठीक है। आ, शायद आई थिंक थोड़ी ही वीडियोस रहेंगी, उसके बाद ये आपका चैप्टर क्या हो जाएगा, फिनिश हो जाएगा, राइट। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, and last thanks for watching.